हालो मिस्टर जड़ाइन इंग्जेशन देने में मदद कीजी नहीं सिस्टर आप कुछ भी कर लीजिये लेकिन फायदा नहीं होने वाला मैंने कितनी बार समझाया कि सांभाक एरिया छोड़ दो लेकिन नहीं मानते हैं अब नतीज़ा देखो हाथ पैट तुलवा के हास्पिटल में लेटे हैं ओ तो इनकी किस्मत अच्छी थी कि कोमा में नहीं गए भाई भाई मनी भाई को दो महिने के सदा हो गई अच्छा दो महिने की ये तो दो साल बेट पे लेटा रहेगा और बड़ा भाई जेल कारता रहेगा प्राइए सब एक हो रहे हो रहे है कलाप कर रहे है कर रहे ती यह कहना चाह रही थी ना आप हिंदी में वह कहना यह गाना बहुत पॉपूलर है इसलिए मैं गा रही थी शाड़ाप इसलिए मुझे मॉझे लड़किया पसंद नहीं मैं इसके बाप से बात करूँगी यह तुम्हारे बाप से बात करना चाहती है मैं गर्ल्स होस्टल की वार्डन मनोर्मा बोल रही हूँ मुझे आपकी बेटी के बारे में कंप्लेंट करनी है आपकी बेटी के यहां हम जोबा करने लखा हुआ है मैं तुम जरह इने अच्छी तरह समझा दो समझाने का तो पगर मिलते ही नहीं है तुम क्या बढ़बर कर रहे हो हिंदी में बोजपुरी में हिंदी में गल्स होस्टल का वाच्मेन वर्दिराज आपके बेटी कमल की है इसने होस्टल को बिगार के रख दिया है इस उम्र में जब देको पड़ाई करते रहती है जरा मेरी बेटी को फोन दीजे बेटी डेडी से बात करो अब डाटेंगे अच्छी बात है हलो डादी बेटा तुमने नासिक में हंगामा किया तो पूना भेज दिया पूना में हंगामा किया तो मुंबई मैड बीट खरवाया अब इस शहर में भेजा है पढ़ने के लिए अब तुम यहां भी हंगामा करोगी तो पूरे देश में कोई भी होस्टिल नी बचेगा तुम कुछ मत बोलो इस वक्त तुमारी वाडन ने फोन किया मुझे सब कुछ समझ में आ रहा है फोन रख दो और करती हूं अब अब अरे पाप्रे पाप अरे पूरा समान लेकर इधर आ गई इधरी रहने के राधा है क्या बिल्कुल सही सोचा है टू फो थी फो थी यह सामान जर अंदर लेकर जाओ तुम इस घर में तो क्या पूरे मुहले में कहीं ने सकती देखो कुछ जादा ही बोल रहे हो तो तुम्हारा सामान बाहर फिकवा कर रहूंगी अरुबापरी भाई वो गड़िश का है ओ लेडिज होस्टल क्या बात है आप यहां क्यों आई है नमस्ते सर कर रात जो आपने हंगामा किया ना इसलिए वार्डन ने मुझे होस्टल से निकाल दिया सो क्या वार्डन ने तुम्हें सच मुझ निकाल दिया सच में निकाल दिया एक तो अकेली लड़की उपर से जवान चाहूं तो कहां जों समझ नहीं पाई इसलिए यहां चली आई अगर आप मुझे अपने घर में रख ले तो मेरे घर में देखो मेरे घर में कोई जगह नहीं है अपना टाइम में दीजी मैं डॉक्टर बन जाओंगी सर नहीं तो मेरी पढ़ाई पूरी खराब हो जाएगी सर प्लीज आम मुझ पर ना सही मेरी पढ़ाई पर तरस खाये सर आम मुझे यह रहने दो प्लीज भाई इसकी बातों से पिगलना मत यह तेजाब है तेजाब चाने दुनों भ है बापरे बाप क्या नाटक बाज लड़की है वाव कितने अच्छे सार्या अरे हाथ पत लगाओ फिर से साप करना पड़ेगा शट अप कौन है यह लड़की अभी अभी लेटेस्ट शहर में आई यह पिताजी मेरे नाम संधिया है मैं डॉक्टरी की पढ़ाई का निकली चाल पाइसा निकाल का मगर एक दिन सिस्टर बैया प्लंग पर नाम नमस्ते नमस्ते अरे तुम लोग रे मार्केट में उदर वह सो ली करो चलो अज कल हर्या नहीं दिखाई दे रहा है कॉमा अज तक फुल स्टाप तो सुना था ए कॉमा क्या होता है रहतर नों साल अज प आज तो बहुत अच्छी लग रही है घुमने चलती गया रहे टमाटर बहुत अच्छे हैं दो चार किलो रख ले अवे ऐसे क्या खूर रहा है संगम नगर का सत्चा हूं अवे विरार में मारेंगा तो चच गेट में जाके किरेगा समझा क्या चाश्मा निकाल चाल और उसनी से मैं सच मुझ में चला गया और दो साल के बाद वापस आया हूं अगर आपने मेरी कंप्लेंड की तो मैं तो सीध है कर दो मनी जी कहा रहे अपने ऑफिस में बैठें सीधा आजए यह कुक्त भाई तो सांभा आया है अच्छा वह आ गया सामब, अब क्या होगा? सिस्टर, मैंने आपके साथ कोई पता में दिने कि मेरे शिकायद बत करता है नमस्कार सर, मेरा नाम सामबा है सामबा नाम सुनके सोचा था कोई हट्टा कट्टा आद्वी होगा लेकिन तू तो एकदम बच्चा निकला तूने मेरे भाई को क्यो मारा, इतनी हिम्मद कहां से आई तुछ में सर, ना ये प्रदेश मेरा है, ना ही भाषा, ना शहर हम यहाँ चार पैसे कमाने आए हैं सर लड़की यहाँ पढ़ाई करने आई है इसको रहने की प्राबलम थी, इसके लिए थोड़ी जगह दे दी मेरी गलती की सजा ऐसे क्यों, और मैंने आपके भाई को मारा ये मेरी गलती थी, मैं माफी चाहता हूँ माफ कर दूँ हाँ, तुने मेरे भाई को मारा